हमें दिया है, देखो वृत्तों के कुल x square plus y square two x cos alpha minus two a sine alpha is equal c square का अन्वालोप ज्ञात कीजिए, परिणाम की ज्यामितीय व्याख्या कीजिए। देखिए पहला क्वेश्चन जो बनाए थे वहां पर हमने बताया कि y square is equal four x आया, जो परवलय है वही तो ज्यामितीय व्याख्या है, तो वैसे ही इसको भी बताना है। चलिए देखिए क्या कीजिएगा, टू ए वाई अल्फा प्राचल है, समीकरण एक का अल्फा के सापेक्ष क्या कीजिएगा, आंशिक अवकलन करने पर, चलो करो, तो इसका हो गया जीरो, इसका हो गया जीरो, माइनस कितना हो गया two a x sine alpha का, कॉस अल्फा का साइन अल्फा माइनस में हो जाएगा, इधर प्लस कर देता हूं, इसका हो जाएगा minus two a y cos alpha is equal zero. तो आपको क्या मिला, two a x sine alpha minus two a y cos alpha is equal zero. अब ऐसा करो, हम समीकरण दो को इसी ढंग से बनाएंगे, तो एक काम करता हूं, इस पूरे को उधर ट्रांसफर कर देता हूं, दोनों को विलोपित करना ना, समीकरण एक से क्या मिलेगा आपको भाई, two a x cos alpha plus two a y sine alpha is equal, मैं इसको इधर शिफ्ट कर दिया, इसको इधर शिफ्ट कर दिया, तो ये मिला x square plus y square minus कितना सी स्क्वायर। अब हम समीकरण दो और तीन को वर्ग करके जोड़ देते हैं। देखिए समीकरण दो और तीन को वर्ग करके जोड़ने पर जोड़िए, कितना आ जाएगा, टू ए, डायरेक्ट में लिख देता हूं, two a x square sine square alpha plus two a y square cos square alpha minus two a x sine alpha two a y cos alpha, इसका आया, फिर प्लस इसका इसी में आएगा टू ए एक्स का whole square cos square alpha plus two a y का whole square sine square alpha plus two a x sine alpha two a y cos alpha is equal zero का तो जीरो हो गया, x square plus y square minus c square का होल स्क्वायर। तो इनमें से देखो ये तो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा कौन, इनमें से एक कॉमन निकल के होगा तो मैं डायरेक्ट लिख देता हूं टू एक्स स्क्वायर प्लस इधर आएगा कितना टू ए वाई स्क्वायर, देखते जाइए इज इक्वल हमको मिला ये होल स्क्वायर। ठीक है, अब हमें इसका क्या करना है, ज्यामिति व्याख्या करना है। ऐसे तो हम निकाल लिए, अब इसकी ज्यामिति व्याख्या करना है तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, जो समीकरण है, ठीक है, चलिए इसकी ज्यामिति व्याख्या के लिए बात करते हैं। X square plus y square minus c square का होल स्क्वायर, और इधर कितना है भाई, minus four a square x square minus four a square y square. ये देखो four a square x square plus four a square y square, ठीक है, इसको ब्रेक लगाओ। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, x square plus y square का होल स्क्वायर, फिर minus two c x square plus y square, ठीक है, और प्लस सी स्क्वायर। इनमें से हम फोर ए स्क्वायर कॉमन निकालते हैं तो x square plus y square is equal zero. तो हम इस पूरे को क्या लिखेंगे प्यारे बच्चों, ये देखो इनमें और इनमें है ना कॉमन निकालेंगे तो क्या बचेगा, x square plus y square common निकला तो बचा कितना, two c, two c plus four a square. ये देखो इनमें और इनमें, और plus c square is equal zero. जो x square plus y square में वर्ग समीकरण है, ठीक है, यही आया है, बिल्कुल यही आया है प्यारे बच्चों। अब यदि हम यहां पर क्या करें, देखो वर्ग समीकरण क्या जानते हो, x is equal minus b plus minus square root b square minus four a c upon two a, जानते हो, यहां रखो, चलो वर्ग समीकरण है तो x square plus y square is equal, ये हो गया b माइनस बी, तो two c plus four a square, माइनस है, plus square root plus minus two c plus four a square का whole square minus four a c, तो सी तो हमारे पास फोर सी स्क्वायर है, अपान कितना टू ए, तो टू है, ए तो है नहीं है, टू है। अब यहां से हम क्या करते हैं, x square plus y square two से डिवाइड करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, c plus two a square मिला, c plus two a square. इनमें से टू को बाहर करेंगे, देखो फोर बाहर आ जाएगा, वो भी कैंसिल हो गया समझो, तो मैं डायरेक्ट कर दे रहा हूं इसको। देखो यहां पर टू बाहर आया तो कितना बचा, c plus two a square का स्क्वायर माइनस कितना सी स्क्वायर। ये देखिए x square plus y square c plus कितना टू ए का होल स्क्वायर प्लस माइनस, इसको ब्रेक लगाओ, c power four, sorry c square plus कितना होगा four a power four plus two c square four c a square minus c square, ये कैंसिल हो गया, तो हमें मिला x square plus y square is equal c plus कितना टू ए का square plus minus square root, यहां से फोर बाहर आएगा तो टू और ये आ जाएगा ए पावर फोर प्लस कितना सी ए स्क्वायर। सीधा लिख देना जो एक वृत्त है, बस इसको और ज्यादा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, यही ज्यामितीय व्याख्या है जो एक वृत्त है, क्योंकि आपके पास एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर है, सीधी सी बात, बस इतना ही काम करना है। ठीक है बच्चों, आगे और बढ़ाना चाहते हो तो उसका केंद्र त्रिज्या लिख देना, इसको स्क्वायर करके इधर ट्रांसफर कर देना, आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो यह एक वृत्त है, सर्कल है, याद रखिएगा। ठीक है बच्चों, धन्यवाद, नमस्कार।